हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो बच्चों आज मैं इस video में डिस्कस करूंगा कि एट स्क्वायर बड़ा होगा या फिर two raise to the power eight बड़ा होगा। ओके, तो आप video को ध्यान से देखिएगा, स्किप मत करिएगा। चलिए फिर शुरू करते हैं यहाँ पे, ठीक है। ये class 8 की मैथ्स एग्जाम्पल नंबर थ्री है, which one is greater, eight square or two raise to the power eight. देखो सबसे पहले हमें क्या करना है, इनको सॉल्यूशन। देखो सबसे पहले हमें क्या करना है कि इनके आंसर्स फाइंड करने हैं, यानी कि इनकी वैल्यू फाइंड करनी है। तो देखो यहाँ पर सबसे पहले हमारे पास एट स्क्वायर, तो एट स्क्वायर को जब हम सॉल्व करेंगे एट इंटू एट, तो देखो एट एट जा सिक्सटी फोर, यानी कि एट को मल्टीप्लाई करेंगे एट टाइम्स तो आंसर कितना आएगा सिक्सटी फोर। इसी प्रकार से जब टू को सॉल्व करेंगे two raise to the power eight, तो ये हो जाएगा two into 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 two, कितना हो गया eight, one two three four five six seven eight. तो इसको एट टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे, टू टू ज़ा फोर, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू ज़ा थर्टी टू, थर्टी टू टू ज़ा सिक्सटी फोर, टू ज़ा वन ट्वेंटी एट और वन ट्वेंटी एट ज़ा टू ज़ा टू फिफ्टी सिक्स, ठीक है। तो इनको जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो आपको मिलेगा कितना, टू फिफ्टी सिक्स। तो इसका आंसर हो जाएगा टू फिफ्टी सिक्स। तो आप मुझे बताओ सिक्सटी फोर बड़ा है या टू फिफ्टी सिक्स बड़ा है? Obviously two fifty six is greater than sixty four. Here two fifty six is greater than sixty four, thus two raised to the power eight is greater than eight square. Okay, ये हमारा आंसर होगा इस क्वेश्चन का। आप चाहो तो video को पॉज करके इसको राइट डाउन कर सकते हो या फिर स्क्रीनशॉट ले सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ आपको इस video में कुछ सीखने को मिला होगा। अगर ये video आपको पसंद आया है तो video को लाइक कीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। मैं मिलूंगा अगले video में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।